कि अगे अगे अभी टाइम चल रहा है उसमें आप लोग घर में रहिए और फिजिक्स पढ़िए और जब क्लास इसकूल चालू होगा तो बाती हम डिसकस कर लेंगे अभी यह से डेली थोटो थोटो बना पर जाओंगा उसमें आप लोग प्रिप्रेशन करते रहें अभी अपने देखते हैं हमारा चैप्टर नॉम्मर वन है इलेक्ट्रोस्टेटिक्स इलेक्ट्रोस्टेटिक्स इस दा ब्रांच अप्पिजेग्स इन विच वी डील अवाउट दा इलेक्ट्रिसिटी दूटू चार्ज एड रेस्ट इसमें हम लोग पुई बीचार्ज अगर रेस्ट में है तो उसके इलेक्ट्रीफिल्ट के बारे में स्टेडि करेंगे अब इसको में प्लास्टिक आप लिए इसको अगर मैं हैं में रफ करूंगा हेर में रप करूं और इसको मैं ले आँगा तो वड़ इसमाल पीशा पेपर, यह पेपर को अट्रेट करेगा इसके पहले यह ऐसा नहीं कर रहा जैसे इसको मैं ले आया तो यह अट्रेक्ट किया इसका मतलब इसमें चार्ج आ गया है यह यह तो पॉजिटिव चार्ज बन गया है यह निगेटिव चार्ज बन गया है तो यह चार्ज आया कहां से केमिस्टी में हम लोग पढ़ते हैं कि everything is made by atom और atom के nucleus में क्या होता है positive charge proton और electron बाहर evolve करते रहता है वाइसे दूसरा atom भी है उसके निप्लिया से positive charge proton और electron बाहर evolve करते रहेगा जिस atom का size बड़ा है उसमें attraction force कम रहेगा electron से जिसका size छोटा है उसमें attraction force ज्यादा रहेगा जब हम लोग एक material को दूसरे के ऊपर रब करेंगे तो weak attraction force वाले material के atom का electron strong attraction force वाले material के atom में चला जाए जिससे जहां से electron जाएगा वो हो गया positive charge और जो electron acquire किया वो हो गया negative charge जो मैं notes भेजा हूँ उसमें इसके बारे में detail में ठोरी है उसको आप लोग पढ़ा कीजिए तो यह हुआ positive और negative charge अब यह भी पढ़े हैं हम लोग की same charge में repulsion force लगता है plus plus में repulsion माइनस माइनस में भी repulsion force लगेगा और opposite charge में attraction force लगता है तो यह जो प्रॉपर्टी है प्रॉपर्टी आप एनी material ड्यू टू वीच इट एक्क्वाइर attraction और repulsion force is known as charge यहने अगर कोई material का जो प्रॉपर्टी जिसके करण वो दूसरे material पे attraction या repulsion force लगाता है उसी को बोलते हैं charge इसमें एक नया charges क्या होता है क्या होता है किसी भी material पे जो charge है वो या तो plus e रहेगा या plus 2 e रहेगा या plus 3 e या minus e minus 2 e या minus 3 इसका मतलब या तो कोई material 1 2 3 4 electron donate करेगा या 1 2 3 4 electron accept करेगा donate करेगा तो बन जाएगा positive charge accept करेगा तो बन जाएगा negative charge कभी ये charge fraction में नहीं रहता है 1 by 2 plus minus e नहीं होगा 3 by 2 plus minus e नहीं होगा इसका मतलब कोई भी material half part या fraction में electron को ना तो donate करेगा और नहीं accept करेगा this property और this theory is called quantization of charges quantization of charges ये बोलता है कि किसी भी material पे charge electron के charge का integer multiple होता है q equal to plus minus n e where n equal to number of electron and e is the charge of electron 9 into 10 to the power 1.6 into 10 to the power 19 कुलां ओके एलेक्ट्रोइस्टेटिक में एक जो बेसिक जो लाँ है जो हर देगा अप्ती क्यावर होगा अगर अगर इसके में तो बीटूइन तूचार्ज ज़ेक और अपोजित है तो आट्रेक्शन कोश्ट लगेगा अगर इसके बीच का इस्तेंस तो फोर्स भी लाज़र रहेगा एफ इन्वर्सरी प्रोपोर्शनल तो स्क्वेयर आप डिस्टेंज बिट्वीन दें चार्ज अगर दूर जाएंगे फोर्स लगेगा चार्ज पास आएंगे तो जगाद फोर्स लगेगा in combined form we can write as f equal to k q1 q2 upon r square here k is constant and the value of this constant is in si unit k equal to 1 then f equal to q1 q2 upon r square dime and in si unit k equal to 1 upon 4 pi epsilon of that is equal to 9 into 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square this is the value of small k so we can write this equation as f equal to 1 upon 4 pi epsilon of q1 q2 upon r square this is the coulomb's law और इस पर बेस्ट बहुत सारे निमेरिकल है और बहुत ही इंट्रेस्टिंग निमेरिकल है इसको हम आगे वाले चेप्टर में पढ़ेंगे अभी इतना वो रीड करिए खुड़ा सा मेरा नोट्स पढ़िए बेसी चीज़े पढ़िए कल मैं और एक और वीडियो पोस्ट क रहे जो को पना हम ऐ खुड़ा और गॉबए पल्स कोल में बहुत मैं या आगे बहुत है और रहो खुड़ा है के या या जीन होता है क्या है आगे बहूँदा गाय विड़ाण को या बहुतोग है और गाय।